से पहले PM Modi एक बार फिर से Congress पर बरसे हैं। Rajasthan में video conferencing के जरिए उन्होंने कई परियोजनाओं की सौगात दी और इस दौरान पीएम ने Congress को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि 2014 से पहले पूरे देश में होने वाले बड़े-बड़े घोटाले आए, आए दिन होने वाले बम धमाकों की चर्चा रहती थी। लोग सोचते थे कि उनका और देश का क्या होगा। PM Modi ने कहा कि Congress के साथ एक बहुत बड़ी समस्या यह है कि वो दूरगामी सोच के साथ सकारात्मक नीतियां नहीं बना सकते। Congress ना भविष्य को भांप सकती है और न ही भविष्य के लिए उसके पास कोई रोड मैप है। पीएम ने कहा, मोदी को गाली देना ही Congress का एजेंडा है। जो मोदी को जितनी ज्यादा गाली दे सकता है उसे ये उतने जोर से गले लगाते हैं। मोदी कुछ भी करे, कुछ भी कहे, ये उसका विरोध ही करेंगे।
2014 से पहले देश में क्या बातें चल रही थी, क्या सुनाई दे रहा था, अखबारों में क्या पढ़ने को मिलता था, तब पूरे देश में होने वाले बड़े-बड़े घोटालों की चर्चा ही रहती थी। तब आए दिन होने वाले बम धमाकों की चर्चा होती थी। देश के लोग सोचते थे कि हमारा क्या होगा, देश का क्या होगा, जैसे तैसे जीवन निकल जाए, जैसे तैसे नौकरी बच जाए। Congress के राज में चारों तरफ तब यही माहौल था। देश का फर्स्ट टाइम वोटर, जिसके सपने बड़े हैं, जिसकी आकांक्षाएं बड़ी हैं, जो विकसित भारत के विजन के साथ खड़ा है, विकसित Rajasthan, विकसित भारत का रोड मैप ऐसे हर फर्स्ट टाइम वोटर के लिए है। इसलिए आजकल पूरे देश में एक चर्चा बहुत जोर से हो रही है। लोग कह रहे हैं अब की बार एनडीए 400 पार।
और इसी के साथ ही अढ़ाई का अड्डा में इतना ही। नमस्कार।